सबको नमस्ते आज हम वैदिक मैथेमिटिक्स में सम उफ प्रोडेक्ट्स करेंगे सम उफ प्रोडेक्ट्स कौन से सुतर से करेंगे पहले हमने पिसले वीटियो में क्रोस्वाइज मल्टिप्लिकेशन किया था तो वही हम स्टेप यहां पर लगाएंगे वही थ्री स्टेप्स हैं और इन थ्री स्टेप्स में हम यहां पर क्रोस्वाइज मल्टिप्लाई करेंगे पहला step है vertical जैसे हमने पहले किया था vertical में दौनों को multiply करेंगे दौनों के हम vertical step लेंगे और add करेंगे पहला step हमारा vertical multiplication था और उसको हम add करेंगे जैसे 3 into 2 6 हुआ 2 into 1 2 हुआ तो 6 plus 2 8 लिख दिया हमने आपर पहला step हो गया vertical multiplication दूसरा step है crosswise multiplication crosswise multiplication में 3 बंदा 3 4 to the 8 तो 3 प्लस 8 हो गया 3 प्लस 8 दूसरा है 15 5 3 ता 15 4 to the 8 तो ये 15 प्लस 8 हो गया और add करें तो 15 प्लस 8 23 23 23 प्लस 8 31 31 प्लस 3 34 34 का 4 लिखेंगे एक डिजिक लिखना है इसमें हमने तो हमने cross multiplication किया दूसरे step में तिसरा step है फिर vertical दौनों step का जैसे हमने crosswise multiply में किया तो 3 इंटो 4 12 5 इंटो 4 20 तो add करेंगे तो हमारे पास आया ये 32 32 प्लस 3 35 यानि हम oral multiplication कर सकते हैं इस step को अगर ये compound operation है यानि दोदो operation है multiply भी है addition भी है इस प्रकार के computation exam में सम आते हैं तो हम oral कैसे कर सकते हैं पहले हम वर्टिकल लें दौनों का और फिर दूसरा step crosswise लें दौनों का फिर वर्टिकल लें तो answer oral लिखा जा सकता है जैसे हमने पिछले example में किया था sum of two products बट यहां पर one two three three products हैं इस लिए प्रकार three products में भी same process रहेगा इसमें भी पहला step वर्टिकल दूसरा crosswise तिसरा फिर वर्टिकल पहला वर्टिकल कैसे तिनों का first step वर्टिकल ले लेंगे जैसे 4 बंदा 4, 3, 4 ता 12, 3, 2 ता 6, तिनों का add करें तो 12 प्लस 6, 18 प्लस 4, 22 तो यह हमारे पास two लिखेंगे और एक ही डिजिट लिखना है और next carry हो जाएगा second step कौन सा है crosswise crosswise में क्या करेंगे सब का cross करेंगे और add कर देंगे जैसे 3, 4, 12, plus 10, 22 4 to the 8, 3, 3 the 9, 8 plus 9, 17 तिसा step है वही step 6 into 4, 24, into 1, into 1, 24 plus 1, 25 और तिनों का add किया 22 plus 17 plus 25 तो यह हमारे पास हुआ 64, 64 में 2 करेंगे था तो 6 से 6 और 6 हमें यहां लिख दिया और तिसा step vertical है vertical में y सेम, 5 into 4, 20 3 into 2, 6, 6 into 1, 6 तो यह add करां, तो 26 plus 6, 32 32 plus 6 किया तो 38 तो आप देखे, 386 तो यह answer है हम जल्दे से इसका answer लिख सकते हैं पहले vertical फिर हम crosswise multiply करें और फिर vertical करें तो हम direct यह answer लिख सकते हैं और इस परकार के compound operation हम अगर यह 3 operation हैं, 3 sum है इस परकार के 4 sum अगर हो तो हम कर सकते हैं इस परकार से हमने 3 products किये थे उसे परकार हम sum of 4 products करेंगे 4 products में भी हम पहला step वही same पहले vertical का करेंगे यानि हम सबके 1s place multiply कर लें जैसे 2 into 1, 2 1 into 0, 0 3 into 2, 6 2 into 1, 2 और यह सबको add करा तो हमारे पास आया 10 6 plus 2, 8 plus 2, 10 का 0 लिखा 1 करी दूसरा step वही crosswise multiplication का है जैसे हम करते हैं 3, 2, 6 1 into 1, 1 6 plus 1, 7 यह 5 आया, यह 0 है 5 on the 5, 7, 0, 0 तो 5 plus 0, 5 तो इसला step है 4 into 3, 12 2 into 4, 8 12 plus 8, 20 next step है 5 on the 5, 2 to the 4 5 plus 4, 9 हम इनको add करें तो हमारे पास आया 7 plus 5, 12 12 plus 20, 32 32 plus 9, 31 31 का 1 add करें तो 41 और 41 1 add करें तो 42 और इसके बाद इसके बाद नेक्स स्टेप वही वर्टिकल मल्टिपिलिकेशन तो 3 मन दा 3 7, 5 दा 35 4, 4 दा 16 and 5 to the 10 तो और इस सभी को अगर add करते हैं तो हमारे पास आया 3 plus 35, 38 38 plus 16 54, 54 plus 10 64, 64 plus 4 68 तो इस परकार से हम वही कितने ही सम आ जाएं कितने ही प्रोडेक्ट्स आ जाएं एक ही सम में तो हम एक ही फॉर्मूला लगना है Crosswise Multiplication इसको हम उद्धरों तिरक भी हम कहते हैं उसके तवारा हम कितने भी प्रोडेक्ट्स से एक लाइन में सिधा आंसर लिख सकते हैं तो हम Crosswise Multiply से हम Mix Operation भी करेंगे आए कैसे देखते हैं Mix Operation आए अब देखते हैं कि जैसे हम पहले डिसकस किया था कि Sum पहले हमने किया था उनली अब इस Sum में Multiply भी है Plus भी है और Minus भी है आए इसमें समय और Difference हम डारेक्ट कैसे आंसर लिख सकते हैं फॉर्मला सेम है हमारा Crosswise Multiplication उधर तिरेक भी हम First Step हमारा इसमें है Vertical Multiplication जैसे सब का पहला Step लेंगे Vertical 3 x 4, 12 2 x 1, 1, 2 3 x 2, 6 तो यह Minus का है तो यहां Minus लिखेंगे इसलिए आया 12 प्लस 2, 14 14-6, 8 पहला फर्स स्टेप हो गया Second Step हमारा है Crosswise Multiplication इन दोनों का Crosswise Multiplication Add करेंगे और इसका हम जो 3rd बार का हम Minus करेंगे तो यह हुआ 4 x 4, 16 प्लस 3 to the 6 16 प्लस 6, 22 8, 1 दा 8, 2, 2 दा 4 8 प्लस 4, 12 और यह हुआ 4 दा 8, 5, 3 दा 15 तो 8 प्लस 15, 23 तो हमारे पास आया इसको अगर इजी करें तो 22-23 करने पहले जी रहेगा तो Minus 1 हुआ Minus 1 यहनि इसमें से कर लें 12-1 यहनि 11 और 11 का 1 आ जाएगा और Carry 1 3rd सब वहीं इसे ही Multiplication करेंगे हम 10th place को 4 to the 8 and 8 into 2 16 और 8 प्लस यह 16 और यह आया यह 4, 5 और 20 तो हमारा जो है 3rd step है 8 प्लस 16 24 24 माइनस 20 4, 4 प्लस 1, 5 तो देखें किस प्रकार से हम multiply भी हुआ और addition भी हुआ subtraction single हम orally हम Vedic Mathematics सुत्र का प्रियोग करते हुए हम oral कर सकते है तो हम इस sum को oral करते हुए बहुत sprints है बहुत enjoy करते हैं और यह competition में बहुत ही useful है अगर हम इसको competition में यूज करते हैं तो यह बहुत टाइम सेव करेगा तो दोस्तों आएए यह ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को हम share करें और इसको हम subscribe करें ताकि